हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा microeconomics का एक और टॉपिक जिसका नाम है लोनेबल फंड्स थ्योरी या फिर neo classical theory of interest. बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी है, लॉन्ग क्वेश्चन में आती है और जिस तरीके से आपने लिखनी है वो तरीके से मैंने लिखी हुई है। चलिए शुरू करते हैं। Loanable funds theory was propounded by Swiss economist Wicksell, Ohlin, Myrdal and Robertson. इन बंदों ने ये थ्योरी मिलके लिखी थी। अकॉर्डिंग टू this theory, ये थ्योरी क्या कहती है? Rate of interest is determined by demand for and supply of loanable funds. ये कहती है जहां पे भी demand for loanable funds is equal to supply of loanable funds हो जाते हैं, वहां पे रेट ऑफ Interest को डिटरमिन कर लिया जाता है। This theory takes into consideration monetary factors like hoarding of money, bank credit, along with the real factors like saving investment in the determination of rate of interest. जो पुरानी क्लासिकल थ्योरी थी वो सिर्फ सेविंग और इन्वेस्टमेंट की बात करती थी, बैंक क्रेडिट, होर्डिंग होर्डिंग इसकी कोई बात नहीं करती थी, कंजम्पशन वगैरह इनकी कोई बात नहीं करती थी। मगर ये थ्योरी रियल फैक्टर्स को भी कंसिडर करती है और मॉनेटरी फैक्टर्स को भी कंसिडर करती है। नेक्स्ट इसकी डेफिनेशन मैंने लिखी है। According to professor Robertson, interest is the price which equates the demand demand for and supply of loanable funds. वो कहते थे Interest एक ऐसा प्राइस है जो इक्वेट करता है, किसकी बराबरी लेके आता है, demand and supply of loanable funds. अब फिर हेडिंग बनानी है आपने एक्सप्लेनेशन ऑफ थ्योरी, उसके अंदर फर्दर हेडिंग बनानी है ए पॉइंट से सप्लाई ऑफ लोनेबल फंड्स। तो supply of loan supply of capital में पीछे क्या था, पीछे मतलब जो क्लासिकल थ्योरी थी उसमें मैंने पिछले टॉपिक में करवाया था कि सिर्फ सेविंग्स आती हैं। इधर क्या है, supply of loanable funds depends on four factors. सबसे पहला फैक्टर आ जाता है savings. Savings are the main source of supply of loanable funds. भाई सेविंग करेंगे तभी तो आगे किसी को लोन दे पाएंगे ना। तो savings are affected by individual sector. Saving कौन कौन करता है, इंडिविजुअल हाउस होल्ड्स, बिजनेस भी सेविंग करते हैं, जो भी उनका प्रॉफिट होता है उसको बैंक बुक में डाल देंगे, फर्दर इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं एंड गवर्नमेंट सेक्टर भी कर सकता है। Individual saving is difference between individual income and individual expenditure. Individual savings and business savings depends upon the rate of interest. जो इंडिविजुअल सेव करेगा या बिजनेसमैन सेव करेगा वो किस पे डिपेंड करता है, रेट ऑफ Interest पे डिपेंड करता है। तो यहाँ आप लिख सकते हो कि saving is a function of rate of interest. इसको स्मॉल are भी दे सकते थे, ठीक है। और यहाँ डब्बा सा बना देना है ताकि टीचर को थोड़ा बहुत मतलब इंप्रेशन अच्छा पड़े। मैं यहाँ थोड़ा सा आपको बता देता हूँ, इस टाइप का आपने बॉक्स बना दिया इसको, ठीक है। अब आपने क्या करना है, सेविंग्स का डायग्राम बनाना है। सेविंग्स का डायग्राम बनाने के लिए एक अपवर्ड स्लोपिंग कर्व बनानी है, इसको नाम दे देना है, ये सेविंग कर्व होगी। ये क्या शो करती है, जैसे ही रेट ऑफ Interest बढ़ेगा सेविंग्स बढ़ेंगी और जैसे ही रेट ऑफ Interest गिरेगा सेविंग गिरेंगी। There is a positive relation. तो यही जो मैंने बताया ये आपने थ्री फोर लाइन्स में साइड पे लिख देना है और डायग्राम साइड पे बनाना है।
नेक्स्ट आ जाता है पॉइंट बैंक क्रेडिट। ये भी सप्लाई ऑफ Loanable Funds के अंदर आता है bank credit. Another source of supply of loanable fund is credit created by banks. Banks भी तो लोन क्रिएट करते हैं, क्रेडिट क्रिएशन करते हैं। क्रेडिट क्रिएशन का टॉपिक मैंने पूरा Macroeconomics में समझाया हुआ, आप उस प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। Bank credit is positively related with the rate of interest. तो आप यहाँ लिख सकते हैं कि bank credit is a function of, यहाँ बैंक क्रेडिट को बी सी लिख देते हैं, it is a function of rate of interest R, ठीक है। यहाँ पे भी कैपिटल आर डाला ना, तो यहाँ पे आप थोड़ा शेखी मारने के लिए इसमें डब्बा डुब्बा सा बना देना, टीचर को थोड़ा इंप्रेशन हो जाएगा। अब ध्यान से देखना, इसको मैं रब करता हूँ और यहाँ पेन का कलर चेंज करता हूँ, रेड कलर मुझे अजीब सा लग रहा है। तो जैसे जैसे रेट ऑफ Interest बढ़ता है वैसे वैसे बैंक क्रेडिट बढ़ेगा, और रेट ऑफ Interest कम होगा तो बैंक क्रेडिट कम होगा। पॉजिटिव रिलेशन है। क्यों? क्योंकि अब आप खुद सोचो रेट ऑफ Interest ज़्यादा है तो बैंकों को ज़्यादा फायदा है, वो ज़्यादा लोन देने को तैयार है। अब आप ये ना कहना कोई लोन लेगा नहीं, वो डिमांड साइड है, डिमांड साइड हम सप्लाई के बीच में नहीं डिस्कस करते, ठीक है। तो अब अगर यहाँ पे पॉजिटिव रिलेशन डिस्कस करना है तो मैं यहाँ पे फिर से बैंक क्रेडिट की जो कर्व है वो बना देता हूँ पॉजिटिव रिलेशन की, ठीक है। यहाँ लिख देता हूँ बैंक क्रेडिट बीसी, इसके ऊपर भी चार पाँच लाइनें आपने यहाँ पे लिख देनी है साइड पे। नेक्स्ट आ जाता है डिसहोर्डिंग। होर्डिंग होता है जमाखोरी, डिसहोर्डिंग निकालना जो किया हुआ है। It includes the money given as loans which was hoarded by the people. जो भी लोगों ने पैसा होर्ड करके रखा होता है, अगर वो उनको एज अ लोन दे दें तो उसे हम डिसहोर्डिंग कहते हैं। When rate of interest is high, जब रेट ऑफ Interest काफ़ी हाई है, people lend the hoarded money and thus dishoard their savings. तो अगर मेरे पास काफ़ी ज़्यादा पैसा पड़ा है, वैसे इतना पैसा नहीं है घर में, अगर मेरे पास काफ़ी ज़्यादा पैसा पड़ा है और मार्केट में रेट ऑफ Interest बढ़ जाता है तो मैं कहूँगा यार अगर कोई कर्जा लेने आया तो उसको दे दे, तो रेट ऑफ Interest ही मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ कि dishoarding, D H dishoarding is a function of rate of interest. Dishoarding भी रेट ऑफ Interest का पार्ट है, ठीक है। तो आपने क्या करना है, यहाँ पे लिखना है कि जैसे जैसे रेट ऑफ Interest बढ़ता है डिसहोर्डिंग बढ़ती है, रेट ऑफ Interest कम होता है तो डिसहोर्डिंग कम होती है, ठीक है। यहाँ पे मेरे घर के बाहर एक कोई आया, उसने डॉग को छेड़ दिया, कोई जो स्ट्रे डॉग होता है वो लगातार बार्किंग करी जा रहा है, तो क्या करें अब, झेलना पड़ेगा, ठीक है। तो there is a positive relation, अब बीच बीच वाले वीडियो रोक भी नहीं सकता, ठीक है। There is a positive relation, ठीक है। तो आपने क्या करना है, पॉजिटिव रिलेशन का एक डायग्राम बनाना है और यहाँ पे लिख देना है डिसहोर्डिंग। तो आपने वही थ्री फोर लाइंस जो हैं इसकी साइड पे इसको एक्सप्लेन करना है कि एक्स एक्सिस पे क्या है, वाई एक्सिस पे क्या है, और ये कर्व अपवर्ड स्लोपिंग है जो कि बताती है कि रेट ऑफ Interest के बढ़ने से डिसहोर्डिंग बढ़ती है। नेक्स्ट आ जाता है डिसइन्वेस्टमेंट। डिसइन्वेस्टमेंट क्या होता है? आ, इसको शुरू करते हैं। It includes the amount which is set apart annually as depreciation fund. कोई भी फैक्ट्री या कोई भी कंपनी अपने पास कुछ ऐसा फंड रखती है जिससे वो डेप्रिसिएशन, मतलब अपनी जो मशीनें हैं वो वियर आउट हो गई हैं, उनका खर्चा निकालने के लिए इज़ गिवन एज लोन। क्या पता उनका खर्चा हुआ ही नहीं। फॉर एग्जांपल एक फैक्ट्री ने अपने पास काफ़ी पैसा रखा ताकि वो काफ़ी पैसा रखा ताकि वो अगर मशीनें वियर आउट हो जाएंगी या डेप्रिसिएशन होएगी उनकी तो उनको रिप्लेस या चेंज करेंगी, मगर ऐसा हुआ नहीं। तो अगर ऐसा नहीं हुआ तो वो जो बचा हुआ पैसा है वो भी तो एज अ लोन किसी को दिया जा सकता है। Higher the rate of interest greater is the inducement to disinvest. तो जितना ज़्यादा मतलब जितना ज़्यादा रेट ऑफ Interest होगा उतना ज़्यादा डिसइन्वेस्टमेंट ज़्यादा होगी। इसको आप इस तरीके से भी कर सकते हो, इन्होंने इस तरीके से पता नहीं क्यों नहीं किया। आप इसको इस तरीके से भी लिख सकते थे कि मैं यहाँ पे लिख देता हूँ डिसइन्वेस्टमेंट डी आई, यहाँ पे मैं दे देता हूँ disinvestment is a function of rate of interest. तो अगर मैं इसको बॉक्स सा बना दूँ और फिर आपको लिख दूँ कि भाई जैसे जैसे रेट ऑफ Interest बढ़ेगा, ठीक है, यहाँ पे भी वही लिख देता हूँ, रेट ऑफ Interest बढ़ेगा तो डिसइन्वेस्टमेंट बढ़ेगी, रेट ऑफ Interest कम होगा डिसइन्वेस्टमेंट कम होगी। तो जो सप्लाई के अंडर चार फैक्टर्स है ना वो सारे के सारे पॉजिटिव रिलेशन है। अब आप दिमाग से सोचो, इन्वेस्टमेंट होता है कहीं पैसे लगाना, डिसइन्वेस्टमेंट होता है एग्जिस्टिंग कहीं पैसे लगे हैं उसको निकालना, ये भी तो कह सकते हैं ना। तो मान लो मेरे पास कार खड़ी है, मैंने इन्वेस्टमेंट कर दी मगर मैं कम चलाता हूँ, अगर मार्केट में रेट ऑफ Interest बढ़ गया मैं कहूँगा खड़ी खड़ी कार है यार इसको बेचो, डिसइन्वेस्टमेंट करो। सरकार ज़्यादातर करती है यही तो करती है, अपनी जो लॉस मेकिंग इंस्टीट्यूशंस हैं, लॉस मेकिंग कंपनी है, उनको बेच के जो पैसा आता है उसको कहीं ना कहीं और इस्तेमाल कर लेती है, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप कर सकते थे। तो इस डायग्राम के भी आपको थ्री फोर लाइन्स लिखनी है। तो ये थी सप्लाई। सप्लाई के अंडर चार पार्ट आ जाते हैं, एक तो आ जाती है सेविंग्स, एक आती है bank credit, dishoarding and disinvestment. Next part आ जाता है demand for loanable funds. Demand for loanable funds में थ्री फैक्टर्स आते हैं। क्लासिकल थ्योरी कहता था सिर्फ इन्वेस्टमेंट है, ये इन्वेस्टमेंट के साथ दो फैक्टर और एड ऑन करती है। Main source of demand for loanable fund is the demand for money for investment on the part of funds. तो ज़्यादातर डिमांड फॉर कैपिटल क्यों की जाती है? क्योंकि इन्वेस्टमेंट चाहिए, आपने इन्वेस्टमेंट करनी है। ज़्यादातर लोग लोन क्यों लेते हैं? कंज्यूमर के लिए तो लेते ही लेते हैं कंजम्पशन लोन्स, मगर इन्वेस्टमेंट करने के लिए भी तो लेते हैं ना। Lower the rate of interest, जितना रेट ऑफ Interest कम होगा greater will be the demand for loanable funds for investment. आप इसको ऐसे लिख सकते हो कि investment is a function of rate of interest. Investment किस पे डिपेंड करती है? रेट ऑफ Interest पे डिपेंड करती है। और जितना ज़्यादा रेट ऑफ Interest बढ़ेगा उतना इन्वेस्टमेंट कम हो जाएगी, क्योंकि महंगे रेट पे कौन लोन लेना चाहता है, ठीक है ना। तो there is a negative relation. अब अगर मैं इसका डायग्राम बनाऊं तो ये डाउनवर्ड स्लोपिंग कर्व बन जाएगी। तो मैं इसको इन्वेस्टमेंट कर्व दे देता हूँ और कह देता हूँ नेगेटिव रिलेशन। इस पे भी आपने थ्री फोर लाइंस लिख देनी है डायग्राम के साइड पे कि एक्स एक्सिस पे क्या गिवन है, वाई एक्सिस पे डाउनवर्ड स्लोपिंग कर्व है, there is a negative relation, ऐसे कर करके आपने थोड़ा इसको खींच देना है क्वेश्चन को, ठीक है। क्वेश्चन को मतलब इस पॉइंट को। नेक्स्ट है कंजम्पशन। तो कंजम्पशन के लिए भी तो लोन्स की जो है डिमांड होती है। व्हेन कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, ये काटा बच गया, चलो इसको बैक करते हैं। When consumption expenditure exceeds income, People have to borrow money. अगर खर्चा ज़्यादा हो रहा है और आमदनी कम है तो उसको पूरा करने के लिए अपनी कंजम्पशन को लोन लेना पड़ता है। Private individuals and households make demand for loanable funds for this purpose. Private बंदे या हाउस होल्ड्स लोन ले लेते हैं या क्रेडिट कार्ड से करवा लेंगे, बाद में देते रहेंगे, ठीक है ना। There will be more demand for loanable funds at low rate of interest and vice versa. बोल बोल के गला बैठ गया। तो अगर हमें कंजम्पशन के लिए लोन लेना है तो कंजम्पशन और रेट ऑफ Interest का क्या रिलेशन है? नेगेटिव। कैसे? अगर दिमाग से सोचो आप कि अगर रेट ऑफ Interest ज़्यादा है तो आप लोन कंजम्पशन के लिए कम लोगे, और अगर रेट ऑफ Interest कम है तो कंजम्पशन के लिए लोन ज़्यादा लोगे। अगर रेट ऑफ Interest कम है तो लोग कार लेने लग जाएंगे, कुछ लेने लग जाएंगे, टीवी, ये फलां फलां कई चीज़ें ले लेंगे, ठीक है ना। तो कंजम्पशन और रेट ऑफ Interest का नेगेटिव रिलेशन होता है अगर हम कंजम्पशन के लिए लोन की तरफ देखें तो, ठीक है। इसमें भी हम नेगेटिव स्लोप बना लेंगे तो कंजम्पशन कर्व डाउनवर्ड स्लोपिंग है, इसको भी हम थ्री फोर लाइन्स में एक्सप्लेन कर देंगे। नेक्स्ट आ जाता है होर्डिंग। हो ओहो, इसको बैक कर देता हूँ और दूसरा सिलेक्ट करता हूँ, होर्डिंग, ठीक है। ये क्या हुआ, रुको दो मिनट, हाँ, hoarding. Demand for loanable fund is made by those people also who want to hoard it. कई बार डिमांड फॉर कैपिटल वो लोग भी करते हैं जो अपने पास होर्ड करना चाहते हैं। तो लो रेट ऑफ Interest, अगर लो रेट ऑफ Interest होगा तो demand for loanable fund will be more and vice versa. तो कभी-कभी होर्डिंग के लिए भी मतलब किया जाता है पैसे, ठीक है। अब अगर इसमें आप देखोगे तो अगर इसमें मैं कर्व बनाऊं, होर्डिंग की कर्व, वो भी नेगेटिव स्लोप की होगी क्योंकि डिमांड के अंडर है। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ और यहाँ लिख देता हूँ hoarding is a function of rate of interest. अब आप खुद सोचो, एक बात सोचने वाली है कि अगर रेट ऑफ Interest ज़्यादा है, ठीक है, मार्केट में रेट ऑफ Interest ज़्यादा है तो होर्डिंग क्या होगी, कम। आप कहोगे मैं अपने पास क्यों रखूं, मैं मार्केट में लोन दे दूंगा। और अगर रेट ऑफ Interest कम है तो होर्डिंग ज़्यादा। आप कहोगे इतना कम रेट ऑफ Interest है तो हम किसी को पैसे देने, वो पैसे लेके भाग जाए, तो इससे तो अच्छा अपने पास ही रखो, होर्डिंग कर लो। तो there is a negative relation, ठीक है। तो डिमांड फॉर कैपिटल में आपकी आ जाती हैं तीन चीज़ें, इन्वेस्टमेंट, कंजम्पशन एंड होर्डिंग। <clears throat> अब आ जाती है डिटर्मिनेशन। डिटर्मिनेशन कहाँ होती है, आपको पहले ही बता चुका हूँ कि डिटर्मिनेशन वहाँ होगी जहाँ demand for loanable fund, supply of loanable fund बराबर होंगे। डिमांड फॉर लोनेबल फंड के ये तीन लिख लिए, सप्लाई ऑफ लोनेबल फंड के ये चार लिख लिए। अब इसका डायग्राम, तो सप्लाई ऑफ लोनेबल फंड में कौन कौन आ जाता था, मैं पहले डायग्राम बना देता हूँ। सबसे पहले आ जाता था सेविंग्स, फिर आ जाता था, ओहो रुको दो मिनट, इसको और अच्छे से बनाने की कोशिश करता हूँ। इसको ये टूल सिलेक्ट कर लेता हूँ जिससे सीधी लाइनें बनती हैं। ये आ जाता है सेविंग्स, ये आ जाता है बैंक क्रेडिट, ये आ जाता है डिसहोर्डिंग, और एक और लाइन खींच देते हैं, ये आ जाता है डिसइन्वेस्टमेंट। तो मैं इनको नाम दे देता हूँ saving, bank credit, dishoarding, disinvestment. अब बनाते हैं <coughs> कलर चेंज करके डिमांड साइड। तो डिमांड साइड नेगेटिव स्लोप की होती है, ठीक है। तो नेगेटिव स्लोप में सबसे पहले इन्वेस्टमेंट कर्व, ठीक है, फिर आ जाती है कंजम्पशन कर्व, फिर आ जाती है होर्डिंग कर्व। अब इनको नाम दे देते हैं, तो इनको अगर नाम देंगे तो डिमांड साइड की ये होगी investment curve, consumption curve and hoarding curve. तो इनकी जो इंटरेक्शन है इसकी वजह से अगर मैं इसको सम अप करूं तो इसको बैक करता हूं, पहले ये बनाता हूं डिमांड फॉर लोनेबल फंड्स, यहाँ लिख लेता हूँ बैक करके डिमांड फॉर लोनेबल फंड्स, ठीक है, और यहाँ से ये सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे लिख लेता हूँ सप्लाई ऑफ लोनेबल फंड्स, ठीक है। तो ये जो डिमांड और सप्लाई, ये फिर से गलत बन गई, ये मैं सीधी लाइन बना लेता हूँ, ये लो। तो यहाँ पे मैंने सिलेक्ट करके मैंने लिख लिया सप्लाई ऑफ लोनेबल फंड्स। तो जो डिमांड फॉर लोनेबल फंड्स है और सप्लाई ऑफ लोनेबल फंड्स है, ये इक्विलिब्रियम में किन की वजह से आए, मैं फिर से डिलीट कर देता हूँ, यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। तो ये जो इक्विलिब्रियम रेट ऑफ Interest है वो इनकी इंटरेक्शन की वजह से आया है, समझ गए बात। तो आपने साइड पे demand for loanable fund and supply of loanable funds की कर्व बना देनी है, चार कर्व ऊपर बना देनी है क्योंकि सप्लाई के अंदर चार फैक्टर्स है, डिमांड वाले की तीन कर्व है वो नीचे बना देनी है, और इनकी इंटरेक्शन की वजह से ये डिमांड फॉर लोनेबल फंड्स और सप्लाई ऑफ लोनेबल फंड्स आपस में बराबर आए हैं। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो please like share and subscribe. Next chapter मैं करूंगा प्रॉफिट का। Till then take care, have a nice day.